बीएसपी के राज्यसभा सांसद नरेंद्र कश्यप और उनकी पत्नी को सीने में दर्द की शिकायत के बाद अस्पताल में भर्ती कराया गया है। नरेंद्र कश्यप की बहू हिमानी की मौत के बाद हिमानी के परिजनों ने नरेंद्र कश्यप पर हमला किया और उनकी गाड़ी में तोड़फोड़ की कोशिश भी की। इससे पहले बहू हिमानी कश्यप की मौत के बाद बीएसपी सांसद नरेंद्र कश्यप ने सफाई दी। उन्होंने कहा कि हमने बिना दहेज के अपने बेटे की शादी की थी और हेलीकॉप्टर से विदाई करवाई थी। नरेंद्र कश्यप ने सफाई में कहा कि अगर हमने दहेज की मांग की होती तो बहू ने शिकायत जरूर की होती। नरेंद्र कश्यप ने कहा कि मुझ पर गलत आरोप लगे हैं। नरेंद्र कश्यप ने यह भी कहा कि यदि हीरालाल को शक है तो मैं खुद मामले की सीबीआई से जांच कराने के लिए तैयार हूं।
अगर हमने कभी कोई दहेज की बात की होती, दहेज की मांग की होती, तो हमारे खिलाफ या परिवार के खिलाफ कभी कोई कंप्लेंट हुई होती। करीब 11:30 11:45 बजे मैं, मेरा परिवार नीचे हम लोग बैठे थे। वो था जो उस लड़की का बच्चा वो भी नीचे था। बीच में उस बच्चा रो रहा था। मेरी मिसेज ने कहा कि बच्चा रो रहा, हिमांशु को बुलाओ, दूध पिला देगी। ऊपर बच्चा भेजा देखने के लिए तो गेट लगा हुआ था, खुल नहीं रहा था। उन्होंने बताया कि ऊपर गेट लगा हुआ है, जल्दी ऊपर आओ। हम ऊपर गए तो गेट तोड़ा, देखा तो अंदर वो पड़ी हुई थी, खून निकला हुआ था सिर से, और फिर देखा तो उसके पास रिवॉल्वर पड़ा हुआ था। बिल्कुल दुर्भाग्यपूर्ण है। ये बात सही है कि हीरालाल कश्यप बहुत नेक और शरीफ आदमी है, उसका परिवार शरीफ रहा, उसकी बेटी बहुत शरीफ लायक वर। मैं भी उसके लिए हमेशा इस तरह से बिहेव करता था जैसे मेरा बच्चा हो।
इससे पहले बीएसपी के राज्यसभा सांसद नरेंद्र कश्यप के परिवार पर उनकी बहू के परिवार ने हत्या का आरोप लगाया। यूपी के पूर्व मंत्री हीरालाल कश्यप ने आरोप लगाया कि उनकी बेटी हिमानी की दहेज के लिए हत्या की गई। हीरालाल कश्यप ने बताया कि 3 साल पहले हिमानी की शादी नरेंद्र कश्यप के बेटे से हुई थी। हीरालाल कश्यप ने आरोपियों की गिरफ्तारी न किए जाने पर आत्मदाह की धमकी दी।
हत्या की है इन लोगों ने, जानबूझ के हत्या की है, गोली मारी है। अभी 25 तारीख को आई थी गाड़ी, कह रहे थे गाड़ी दो, फार्चूनर गाड़ी मांग रहे थे, मारा इनने।
बहुत आती थी वो। मेरी बच्ची इतनी सीधी थी, सारी परेशानियां खुद घूंट की तरह पीती रहती थी। हम कहते थे बेटा तू परेशान सी लग रही है, क्या परेशानी है तुझे? बोले चाचा बस वही परेशानी है जो ससुराल में होती है। जो है उन्होंने कहा कि सास मुझे परेशान करती है, दहेज के लिए ताने देती है, सामान लाने को कहती है। बेटा क्या सामान लाने को, लिस्ट बता के दे दे, हम लिख देंगे। सामान हमने लिस्ट डीसीओ लिस्टों का सामान हमने इसको दे के आए। मार पिटाई का मामला आया, मेरी बच्ची को टॉर्चर किया जाता था। मेरी बच्ची 8 महीने के गर्भ से थी, 8.5 महीने का गर्भ था उसको। हम लोग आए थे, उसकी मैरिज एनिवर्सरी थी। हम लोग आए, चाचा जी आइए घर। हम लोग आए, पहुंचे तो हम नज़ारा देखते हैं कि बेचारी 9, 8.5 महीने के गर्भ के बाद औरत का क्या हालत होती होगी, चलने में भी परेशानी होती है इस टाइप की औरत को। मगर उस महिला ने जो इसकी सास थी, जबरदस्ती मूर्तियां पकड़ पकड़ के पैर छुलवाए कि पैर छू, इसके पैर छू।
बीएसपी के राज्यसभा सांसद नरेंद्र कश्यप की बहू की संदिग्ध हालत में मौत हो गई थी और सांसद की बहू के सिर में गोली लगी थी और जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था, लेकिन इलाज के दौरान हिमानी कश्यप की मौत हो गई थी। हिमानी नरेंद्र कश्यप के बड़े बेटे सागर की पत्नी थी और हिमानी बीएसपी सरकार में मंत्री रह चुके हीरालाल कश्यप की बेटी थी। पनामा की लॉ फर्म के लीक दस्तावेज की तीसरी लिस्ट जारी हुई है। इसमें कई नए खुलासे हुए हैं और उधर पनामा की लॉ फर्म मोसाक फोंसेका ने कहा है कि उसका सर्वर हैक कर लिया गया था। यह हैकिंग पनामा से बाहर हुई थी। हालांकि मोसाक फोंसेका ने हैकिंग किस देश में की गई है इस बात की जानकारी नहीं दी है। मोसाक फोंसेका ने साफ किया है कि उसने हैकिंग किए जाने को लेकर केस भी दर्ज कराया है। फोंसेका के मुताबिक हैक किए गए डॉक्यूमेंट्स में उन हाई प्रोफाइल क्लाइंट्स के बारे में जानकारी थी जो ऑफशोर कंपनियों में अपनी संपत्ति रखना चाहते थे। वहीं दूसरी ओर फ्रांस से OECD से पनामा को ब्लैकलिस्ट करके टैक्स हेवन देश की लिस्ट में शामिल करने की अपील की है। पनामा लीक्स खुलासे के बाद एक बार फिर देश में ब्लैक मनी को लेकर हलचल तेज हो गई है। इस खुलासे में अमिताभ बच्चन, ऐश्वर्या राय और केपी सिंह समेत कई हस्तियों के नाम इनमें सामने आए हैं। वहीं सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर गठित हुई एसआईटी भी ब्लैक मनी की जांच कर रही है। एसआईटी के चीफ जस्टिस एमबी शाह से इस मुद्दे पर खास बातचीत की हमारे संवाददाता केतन जोशी ने।
काले धन के मामलों की जांच कर रही एसआईटी के चीफ जस्टिस एमबी शाह साहब इस वक्त हमारे साथ है। हम पनामा लीक के ऊपर उनसे कुछ सवाल करेंगे। सर, हम आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो पूरा प्रकरण है, क्या कहेंगे इसके ऊपर, और एक ब्लैक मनी का मामला आपके सामने आ गया।
Whether it is a black money or money which is accounted, that requires investigation. Straight away, it cannot be presumed that these are black money, unaccounted money. Accounted means if it is shown in the income tax return, it is accounted. It cannot be termed as a black money. Secondly, all the names are correct or not, also that requires investigation.
तो सर, क्या ये जांच के लिए एसआईटी ने आदेश दे दिए है और किसको आदेश पारित किए?
No, this would be investigated by team, by various authorities, like income tax authority, enforcement department, reasons also RBI would say something, all these things.
तो इसकी जांच है वो कब तक, मतलब क्या हम कह सकते हैं कि 6 महीना, 1 साल?
No time can be fixed on this aspect. But at the same time, from the income tax return, it can be easily found out.
Sir, एक आखिरी सवाल, देश में जब भी इस तरह का मामला उठता है तो तुरंत ये मान लिया जाता है कि जिनका वहाँ पर खाता है विदेश में वो ब्लैक मनी से ही जुड़ा हुआ होगा, तो इस पर आप क्या कहेंगे? क्या किस तफ्तीश का हमारा स्टाइल क्या रहेगा? क्या ये जांच करना आसान रहेगा कि ब्लैक मनी है कि लीगल है?
That there is no presumption that persons who have invested money outside the country is always black money. It depends. Suppose he has invested the money after obtaining permission, or it is specifically mentioned in the income tax returns, then nothing can be said to be illegal.
तो एसआईटी ने ये आदेश पारित कर दिया है कि जो पनामा लीक मामले में जिनके भी नाम आए हैं तो संबंधित अधिकारियों को और संस्थाओं को आदेश दे दिया गया है कि इन पर जांच की जाए। थोड़ा समय लगेगा, लेकिन आखिरकार क्या ये बात सही है, जिनके भी नाम आए हैं वो ब्लैक मनी वहाँ उनके है कि लीगल बिजनेस कर रहे, वो तफ्तीश के बाद पता चलेगा। लेकिन एसआईटी ने जांच के आदेश दे दिए हैं। Ketan Joshi।
Panama papers leak मामले में अमिताभ बच्चन को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है। मंगलवार को अमिताभ बच्चन ने सफाई दी थी कि पनामा पेपर्स लीक में जिन कंपनियों का जिक्र है वो ऐसी किसी भी कंपनी को नहीं जानते। लेकिन India 24/7 की पड़ताल में पता चला है कि जब कंपनियां रजिस्टर की गई थी या बनाई गई थी उसी समय उनका कारोबार अमिताभ के छोटे भाई अजिताभ बच्चन देखते थे। जांच में पता चला है कि अजिताभ अपने बड़े भाई के वित्तीय और कारोबारी मामलों पर फैसला लेते थे। जी मीडिया को पता चला है कि एक बड़ी राजनीतिक पार्टी के परिवार का पैसा भी इसी कंपनी के अकाउंट में जरिए भेजा गया और जांच में पता चला है कि अमिताभ ने लंदन में वकील सरोज जायवाला की मदद ली थी। सरोज जायवाला की वेबसाइट पर भी इसका जिक्र है। जायवाला ने वेबसाइट पर खुद कहा कि वो अमिताभ बच्चन और गांधी परिवार के वकील हैं। अमिताभ बच्चन को लेकर उनके दोस्त रहे पूर्व राज्यसभा सांसद अमर सिंह ने भी कई सनसनीखेज खुलासे किए हैं। 29 मार्च को India 24/7 के एडिटर वासेंद्र मिश्र के साथ खास बातचीत में अमर सिंह ने अमिताभ के तार बोफोर्स घोटाले से जोड़े थे। अमर सिंह ने खुलासा किया है कि बोफोर्स केस से अमिताभ को बचाने के लिए उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर की मदद ली थी।
और विश्वनाथ प्रताप सिंह के पलायन का या पदच्युत होने का और चंद्रशेखर के आगमन का सबसे बड़े लाभार्थी है वो। और बाद की सरकारें इनको तंग न करें, इसके लिए फेरा बोर्ड के उन्नी नाम के एक व्यक्ति से चंद्रशेखर जी ने इनके पक्ष में निर्णय करवाया, जो क्वाजाई जुडिशियल बॉडी थी, क्योंकि चंद्रशेखर जी के निर्णय को संभवतः कहा जा सकता था कि ये पॉलिटिकल डिसीजन है, फिर से मामला खुल सकता था।
लेकिन चंद्रशेखर जी तो आपके कहने पे किए होंगे।
निश्चित रूप से मैं बीच में था, मुझे कोई कहने में लज्जा नहीं। और चंद्रशेखर जी की मृत्यु के बाद क्या अमिताभ बच्चन संवेदना के लिए एक बार भी चंद्रशेखर जी के घर गए? मैं जानना चाहूँगा, अमिताभ बच्चन जी बता दें, क्या चंद्रशेखर जी के घर में या किसी से मिलने वो गए? सीके पीठावाला नाम का व्यक्ति जिससे इन्होंने अप्रवासी भारतीय के रूप में चैनल चलाते हुए 50 करोड़ रुपए लिए और जिसको उन्होंने हस्तलिखित प्रोनोट दिया कि तुम्हें लेना है, हमें देना है, और वो प्रोनोट लेकर के आज भी वो विद्यमान है, पूरे देश में घूमता रहा। उसको सहारा की मदद से 50 करोड़ रुपए का भुगतान हुआ। उसने कहा कि मुझे अमिताभ बच्चन के पैसे मिल गए, लेकिन इस बात की जांच प्रवर्तन निदेशालय कर रहा था, पता नहीं कर रहा है या नहीं। वो 50 करोड़ रुपया जो अमिताभ बच्चन का बकाया था, सहारा ने क्यों दिया? और अगर सहारा ने दिया तो सहारा का हर पैसा अब सेबी की मिल्कियत है, तो क्या वो 50 करोड़ रुपया जो सहारा ने उनके लिए दिया ब्याज समेत, वो सेबी को वापस करेंगे अमिताभ बच्चन? और क्या सहारा ने वह पैसा पीठावाला को देने से पहले आरबीआई से स्वीकृति ली, तो क्या फेरा फीमा वायलेशन का केस बनता है? तो मैं समझता हूं कि मैं अमिताभ बच्चन का हितैषी हूं। जिस तरह से हर अग्नि परीक्षा से वो निकले, बोफर्स की से निकले, दौलतपुर के विवाद से निकले, इस विवाद से भी निकले,
29 मार्च को ही अमर सिंह ने अमिताभ के 50 करोड़ के एक लेन देन को लेकर गंभीर सवाल उठाए थे और अमर सिंह ने कहा था कि पूर्व वित्त मंत्री से भी उन्होंने अमिताभ के केस को दबाने में मदद ली थी।
अमिताभ के बारे में उनका जो असली चेहरा था, असली व्यक्तित्व था, उसका एहसास आपको कब हुआ? क्योंकि जिस तरह से अमिताभ और उनका पूरा परिवार, आपके परिवार के साथ, आपके बच्चों के साथ, हम लोगों ने देखा है दिल्ली से लेकर लखनऊ तक और बाराबंकी तक,
क्योंकि उनका नाम मैंने सुना है कि नरेंद्र मोदी जी देश के राष्ट्रपति के लिए सोच रहे हैं, तो देश के राष्ट्रपति, भावी राष्ट्रपति के लिए जो एक संभावित उम्मीदवार है उसको क्लीन चिट रहना चाहिए।
उसको क्लीन चिट रहना।
तो जब वो दिन आ रहा है उसके पहले ये चीज़ स्पष्ट होनी चाहिए कि, और मैं इसलिए भी कह रहा हूँ कि इस मामले में अमिताभ बच्चन के अंधे मोह के कारण मैंने जसवंत सिंह जी की सेवा ली थी जब वो वित्त मंत्री थे, और एक महिला अधिकारी जिसका नाम मुझे याद नहीं है, मुंबई में थी, वो बहुत ईमानदार थी। उसके दफ्तर में भी हम गए, उससे भी रुष्ट होकर हमने बात किया कि देश के इतने बड़े कलाकार को आप तंग कर रही हैं। हमने कहा अमिताभ बच्चन ने पैसा नहीं दिया है, क्योंकि अमिताभ बच्चन ने मुझे कहा कि मैंने नहीं दिया है, लेकिन कालांतर में मुझे पता चला कि उनके लिए सहारा ने पैसा दिया, लेकिन सहारा ने अगर आरबीआई की स्वीकृति से पैसा दिया है, अगर लीगल चैनल से दिया है, तो कोई मामला ही नहीं है। जैसे बोफर्स की अग्नि परीक्षा से निकले, जैसे वो दौलतपुर में सुप्रीम कोर्ट में केजी बालाकृष्णन के हथौड़े से निकले, मायावती के उत्पात के बावजूद, वैसे वो प्रवर्तन निदेशालय के जांच से जो आजकल बंद हो गई होगी या फाइल हो गई होगी, उससे भी निकलेंगे, और अगर नहीं निकलेंगे तो राष्ट्रपति भवन की जगह उनको पता नहीं कहाँ जाना पड़े। और जो पद्म विभूषण, पद्म भूषण तमाम अलंकरण लिया, जो ट्वीट करते हैं कि हमारे परिवार को सबसे ज़्यादा मिला है, वो सब वापस भी देना पड़े। तो मैं उनके लिए बहुत चिंतित हूँ। मैं चाहता हूँ कि हमारे पुराने भाई, बड़े हमारे पुराने मित्र और देश के इतने बड़े कलाकार, सदी के महानायक आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इनक्रेडिबल इंडिया के संभावित संवाहक अपने को शुचिता और शुद्धता से युक्त कर लें, ताकि आने वाले सारे बड़े बड़े पद अलंकृत हो, सुशोभित हो। हमें बुरा तो नहीं लगेगा, अच्छा लगेगा। मेरी शुभकामनाएं उनके साथ हैं।
कैबिनेट ने आज उन इलाकों के लिए स्पेक्ट्रम शेयरिंग की मंजूरी दी जहां स्पेक्ट्रम के लिए market रेट मौजूद नहीं है। इससे कंपनियां बिना ऑक्शन में हिस्सा लिए स्पेक्ट्रम हासिल कर पाएंगी। कैबिनेट ने 4 सर्किल में 800 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम की ट्रेडिंग को मंजूरी दी है। कैबिनेट ने वायोम में एटीसी की 51% हिस्सा खरीद को भी मंजूरी दी है।
The meaning of this cabinet decision is that wherever an administratively allocated spectrum is available, whose liberalization is sought and whose market determined price is not available, then in that case, the TRAI's recommendations for auction for the price shall be taken as a provisional standard, and after actual auction, the balance will be taken.
Shiv Sena प्रमुख उद्धव ठाकरे ने केंद्र सरकार पर हमला किया है। कार्यक्रम के दौरान उद्धव ठाकरे ने कहा कि देश में बड़े पैमाने पर अस्थिरता का माहौल है। सरकार की तरफ आशा से देखने वालों को हर मोड़ पर खतरा नजर आ रहा है। भारत सरकार ने पठानकोट हमला मामले में पाक एसआईटी को न्योता दिया, लेकिन वही टीम वापस देश पहुंचकर कह रही है कि हिंदुस्तान के पास सबूत नहीं है और इसे हिंदुस्तान की साजिश वो बता रहे हैं। सर्विस टैक्स बकाया मामले में आज मुंबई के मेट्रोपॉलिटन कोर्ट में विजय माल्या और किंगफिशर एयरलाइंस के पूर्व सीईओ संजय अग्रवाल पेश नहीं हुए। उनकी जगह कोर्ट में पेश हुए वकील ने दोनों की पर्सनल पेशी से छूट की मांग की, जिसे कोर्ट ने मंजूर कर लिया। अब इस मामले की अगली सुनवाई 7 जून को होगी। सर्विस टैक्स डिपार्टमेंट ने विजय माल्या के खिलाफ मुंबई के मेट्रोपॉलिटन कोर्ट में केस दायर किया हुआ है। माल्या पर सर्विस टैक्स नहीं चुकाने का मामला चल रहा है। कोर्ट ने दोनों को अंतरिम जमानत देते हुए आज कोर्ट में पेश होने का आदेश दिया था।
किंगफिशर हाउस को बेचने में नाकाम रहे बैंकर्स अब इसके रिजर्व प्राइस को घटाने की तैयारी कर रहे हैं। जानकारी के मुताबिक इस बारे में सर्विस टैक्स विभाग और बैंकर्स के बीच बैठक हुई, जिसमें सर्विस टैक्स विभाग ने रिजर्व प्राइस 10 से 15% घटाने की बात कही है। एसबीआई कैप्स ने किंगफिशर हाउस बेचने के लिए 150 करोड़ रुपए का रिजर्व प्राइस तय किया था, लेकिन इस रिजर्व प्राइस पर एक भी बोली नहीं आई है। और सूत्रों के मुताबिक इस बारे में फैसले के लिए एक और बैठक होगी और इसी बैठक में किंगफिशर हाउस के लिए बोली मंगाने की तारीख भी तय होगी। रघुराम राजन ने बैंकों पर छोटे कर्जदारों पर सख्त रवैया अपनाने पर नाराजगी जाहिर की है और राजन ने कहा है कि बैंकों के बड़े कर्जदारों के मुकाबले छोटों पर ज्यादा सख्ती बरतते हैं बैंक। और साथ ही राजन ने विलफुल डिफॉल्टर्स पर सख्ती बरतने की बात कही है। पीएसीएल घोटाले में सीबीआई अगले 2 दिन में चार्जशीट दाखिल कर सकती है। सूत्रों के हवाले से खबर है कि सीबीआई ने इस मामले में पर्ल ग्रुप के 4 डायरेक्टर्स को गिरफ्तार करके पूछताछ की है और सूत्रों का कहना है कि सीबीआई की चार्जशीट में काफी कमियां हैं। सीबीआई ने जो चार्जशीट बनाई है उससे निवेशकों के पूरे पैसे निकल पाना मुमकिन नहीं है। सीबीआई चार्जशीट में पर्ल ग्रुप की सारी प्रॉपर्टी शामिल करने में नाकाम रही है। सीबीआई ने पर्ल ग्रुप की करीब 600 कंपनियों की जांच की है और सीबीआई की जांच में पता चला है कि पर्ल ग्रुप 10 कंपनियों से पैसे को एक दूसरे में ट्रांसफर करके मुनाफा दिखाता था। डायरेक्टोरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस यानी कि डीआरआई ने कोल इंपोर्ट में बड़े घोटाले का पर्दाफाश किया है। डीआरआई सूत्रों के मुताबिक कंपनियों ने कोल इंपोर्ट का बिल ओरिजिनल प्राइस के मुकाबले ज्यादा दिखाया और इस मामले में कई बड़ी प्राइवेट कंपनियों के साथ सरकारी कंपनियां भी शामिल हैं और यह घोटाला इंडोनेशिया से होने वाले कोल इंपोर्ट के मामले में सामने आया है। डीआरआई को शक है कि यह पैसा टैक्स हेवन देशों में ट्रांसफर किया गया और कंपनियों ने आर्टिफिशियल तौर पर कोयले की ऊंची कीमत दिखाकर ज्यादा पावर टैरिफ कंपनसेशन हासिल किया। बीजेपी के 36वें स्थापना दिवस पर आज पीएम नरेंद्र मोदी और पार्टी अध्यक्ष अमित शाह ने कार्यकर्ताओं को बधाई दी। स्थापना दिवस के मौके पर पार्टी मुख्यालय में आयोजित समारोह में अध्यक्ष अमित शाह ने बीजेपी को इस मुकाम तक पहुंचाने वाले नेताओं और कार्यकर्ताओं को याद किया। अमित शाह ने कार्यकर्ताओं से अपील की कि वो राष्ट्रवादी पार्टी की पहचान को आंच न आने दें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कार्यकर्ताओं को स्थापना दिवस की बधाई दी और ट्विटर पर लिखा कि बीजेपी के स्थापना दिवस पर मैं बीजेपी के करोड़ों कार्यकर्ताओं को सलाम करता हूं, जिन्होंने हमेशा पूरी शक्ति और निष्ठा के साथ बीजेपी की सेवा की। बीजेपी 6 अप्रैल 1980 को अस्तित्व में आई थी और अटल बिहारी वाजपेयी पहले अध्यक्ष बने थे। अब तक 10 नेता बीजेपी के अध्यक्ष बन चुके हैं।
11 लोगों से शुरू हुई भारतीय जनसंघ की यात्रा आज भारतीय जनता पार्टी के 11 करोड़ कार्यकर्ताओं के परिवार में तब्दील हो। कितने कितने नाम गिनाए, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, दीनदयाल जी उपाध्याय, अटल जी, अडवाणी जी, सुंदर सिंह भंडारी, कुशाभाऊ ठाकरे, नानाजी देशमुख, राजमाता सिंधिया, भाई महावीर त्यागी, कितने नाम गिनाए।
बीजेपी के वरिष्ठ नेता लाल कृष्ण आडवाणी की पत्नी कमला आडवाणी का 83 साल की उम्र में दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। आज दिल का दौरा पड़ने के बाद कमला आडवाणी को दिल्ली के एम्स अस्पताल लेकर जाया गया, जहां देर शाम उनका निधन हो गया। 25 फरवरी को लाल कृष्ण आडवाणी ने अपनी शादी की 91वीं सालगिरह भी मनाई थी और कमला आडवाणी के निधन पर शोक जताते हुए पीएम नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया। कमला आडवाणी मूल रूप से कराची की रहने वाली थी। बीजेपी के पूर्व अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने अयोध्या राम मंदिर को लेकर बड़ा बयान दिया है और गडकरी ने राम मंदिर बनाने के 3 रास्ते सुझाए हैं। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी का मानना है कि अयोध्या में राम मंदिर बनाने को लेकर 3 तरीकों से ही बन सकता है। पहला, इस अदालत पर का फैसला, दूसरा आपसी सहमति और तीसरा संसद में कानून पारित करके। गडकरी ने यह भी कहा कि यह कहना सही नहीं है कि पार्टी अपना एजेंडा भूल चुकी है, लेकिन संसद में कोई भी कानून पास होने के लिए 2/3 बहुमत का होना जरूरी है।
उस बात को छोड़ा नहीं है कि राम मंदिर बनाना है तो तीन मार्ग है, एक तो न्यायालय के द्वारा, दूसरा आम सहमति के द्वारा, तीसरा पार्लियामेंट में कानून बनाकर।
मजहब के नाम पर सियासत ने हर बार इंसानों को बांटा है और राजनीति की बिसात पर मतलबी मोहरों के खेल ने समाज में दूरी पैदा करनी शुरू कर दी। ऐसे दौर में याद आता है सूफिज्म, जिसके विचारधारा की आज जरूरत है, जिसे समझाना आज जरूरी है। India 24/7 के एडिटर वासेंद्र मिश्र ने सूफिज्म के मौजूदा रिलेवेंस को लेकर मशहूर सूफी कथक डांसर मंजरी चतुर्वेदी से बातचीत की।
आज की तारीख में सूफीज्म कितना रेलिवेंट लगता है आपकी नज़र?
तो सूफीज़्म सिर्फ एक बात कहता है, इश्क, मोहब्बत। इसके अलावा और कोई बात सूफ़ी संतों ने नहीं कही है। अब ये अगर हम बात आज के दौर में समझ लें तो ये जितनी लड़ाई हो रही है, जितने सब आपस में बट रहे हैं, हम खुद अपने आप सोचेंगे कि ये सब बिल्कुल निरर्थक है।
और जिस दौर में इंटॉलरेंस समेत दूसरे कई बेजा मुद्दों के सहारे सियासत साधने की कोशिश हो रही है, तो सूफिज्म में वो ताकत है जो दिलों के तार जोड़ सकती है। मंजरी चतुर्वेदी का मानना है कि अगर सूफिज्म को सब समझ जाएं तो सारी लड़ाई अपने आप खत्म हो जाएगी।
अगर आप आज किसी दरगाह पर जाएं तो आपको जितने मुसलमान मिलेंगे उतने, उससे बल्कि ज़्यादा ही अलग धर्म के लोग भी मिलेंगे।
हाँ, हिंदू ज़्यादा जाते हैं दरगाहों पर मुसलमानों की तुलना।
और ये उन सूफ़ी संतों की खासियत थी। जी बिल्कुल, जी बिल्कुल।
जी।
और वो जो एक निस्बत है जिसको कहते हैं कनेक्शन, वो इन सूफ़ी संतों ने इश्क मोहब्बत के ज़रिए कायम करा। और बड़ी देखिए इस दौर में जब मैं इस पर रिसर्च करी थी, बड़ी खूबसूरत चीज़ें पता चली। जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं तो काकोरी में एक दरगाह है और वहाँ पर जो सूफ़ी संत हुए हैं और वहाँ जो पोएट हुए हैं शाह तुराब अली कलंदर साहब, उन्होंने देखिए कितनी खूबसूरत बात है कि उन्होंने अपना पूरा का पूरा दीवान, जो एक कहते हैं कलेक्शन ऑफ पोइट्री, वो कृष्ण पर लिखा।
और केंद्रीय गृह मंत्रालय ने आईपीएस अमिताभ ठाकुर का सस्पेंशन ऑर्डर रद्द कर दिया है। यूपी सरकार ने अमिताभ ठाकुर को सस्पेंड किया था और गृह मंत्रालय के उप सचिव मुकेश साहनी की ओर से दायर हलफनामे में कहा गया है कि अखिल भारतीय सेवा अनुशासन एवं अपील नियम की धारा 3(8)(a) के तहत अमिताभ के निलंबन की अवधि पिछले साल 11 अक्टूबर को खत्म हो गई, क्योंकि इसे 90 दिन की अवधि से पहले बढ़ाया नहीं गया। हलफनामा उत्तर प्रदेश के गृह विभाग को पेश करते हुए अमिताभ ने मांग की कि उनकी बहाली का औपचारिक आदेश जारी किया जाए। ये जानकारी खुद अमिताभ ने दी। अमिताभ को 11 जुलाई 2015 को निलंबित कर दिया गया था। अमिताभ ने आरोप लगाया था कि सपा मुखिया मुलायम सिंह यादव ने उन्हें फोन पर धमकी दी थी। गुमनामी बाबा के 26 बक्सों में रखे करीब 2700 सामानों को हाईकोर्ट के आदेश पर संरक्षित करने की प्रक्रिया आज से शुरू हो गई और इसके लिए फैजाबाद के राम भवन में गुमनामी बाबा के सामानों को रासायनिक विधि से संरक्षित करने के लिए लखनऊ से 7 सदस्यीय टेक्निकल टीम कोर्ट में बनी ट्रेजरी में पहुंची। टेक्निकल टीम को अब इन सामानों को रासायनिक विधि से संरक्षित कर जनता को देखने के योग्य बनाना है, जो अयोध्या में बने रामकथा संग्रहालय म्यूजियम में रखी जानी है।
कुछ चुनिंदा लगभग 100 फोटोग्राफ्स हैं, उसका परीक्षण करेंगे और परीक्षण करने के उपरांत जो है अपना फिर उसके बाद एनालिसिस करेंगे। क्योंकि प्रशासकीय समिति के समक्ष ये जो है उसका एनालिसिस करेंगे। और हमारे यहाँ ये जो पक्षकार हैं श्री हमारे शक्ति सिंह जी, ये भी वहाँ उपस्थित रहेंगे।
बाबा के सामानों को म्यूजियम में रखने के लिए ये तय करने के लिए कि कौन से सामान प्रदर्शित करने हैं, कौन से सामानों का ट्रीटमेंट होना है, कौन से सामान रिजर्व कलेक्शन में रखे जाएंगे और कौन से सामान वापस ट्रेजरी में रखे जाएंगे। इन सारे कामों के लिए आज ये टेक्निकल टीम आई, जिसमें कई विभागों के लोग हैं।
और उत्तर प्रदेश में राजधानी लखनऊ के साथ कई इलाकों में इस बार गर्मी कहर बरपाएगी। यूपी मौसम विभाग के निदेशक जेपी गुप्ता के अनुसार दिन में पछुआ हवाएं चलेंगी और लू चलने का दौर शुरू होगा। Bundelkhand और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में तापमान में 3 से 4 डिग्री सेल्सियस तक की बढ़ोतरी के आसार हैं। मंगलवार को राजधानी लखनऊ में अधिकतम तापमान 40.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। बुधवार को बनारस का अधिकतम तापमान 41.8 डिग्री और चुर्क का 41.8 डिग्री, गोरखपुर का 24 डिग्री, इलाहाबाद का 24.3 डिग्री और झांसी का 25 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। आरबीआई गवर्नर रघुराम राजन ने बैंकों को ब्याज दरें नहीं घटाने पर कड़ी फटकार लगाई है और राजन ने कहा है कि आरबीआई के रेट कट के बावजूद बैंक इसका फायदा ग्राहकों तक नहीं पहुंचा रहे हैं। बैंकों के पास ब्याज दरें घटाने का अब ज्यादा मौका है। दुनिया के सबसे ज्यादा यूज किए जाने वाले इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप ने अपने यूजर्स के मैसेज को एंड टू एंड आपको बता दें एन्क्रिप्शन से सुरक्षित करने का ऐलान किया है और इस एन्क्रिप्शन के जरिए सिर्फ सेंडर और रिसीवर ही मैसेज पढ़ सकते हैं।
टाटा मोटर्स ने अपनी नई compact hatchback car Tiago launch कर दी है और टियागो को पेट्रोल और डीजल दोनों वेरिएंट में लॉन्च किया गया है। टियागो के पेट्रोल वेरिएंट में 1.2 लीटर रेवोट्रॉन इंजन दिया गया है जो 83 bhp की पावर देता है। वहीं डीजल वेरिएंट में 1.05 लीटर रेवोटॉर्क इंजन दिया गया है। जल्द ही दिल्ली में बिना ड्राइवर की मेट्रो चलने वाली है और ये मेट्रो पूरी तरह से वाईफाई और एलईडी टाइप स्क्रीन से लैस होगी, जबकि इसकी स्पीड भी मौजूदा ट्रेन से ज्यादा होगी। इसमें यात्रियों की क्षमता भी ज्यादा होगी। इस मेट्रो ट्रेन में डिजाइन के स्तर पर कई बदलाव भी किए गए। दिल्ली में 15 अप्रैल से लागू हो रहे ऑड इवन फॉर्मूले के तहत महिला कार चालकों को मिलने वाली छूट जारी रहेगी और दिल्ली सरकार ऑड इवन स्कीम में स्कूल यूनिफॉर्म में बच्चों को गाड़ी से स्कूल छोड़ने और स्कूल से लाने जा रहे पेरेंट्स को भी ऑड इवन स्कीम में छूट मिल सकती है। दिल्ली से लेकर मुंबई तक देश में आतंकी हमले का खतरा मंडरा रहा है और पंजाब पुलिस के मुताबिक पाकिस्तान के 3 आतंकी हिंदुस्तान में दाखिल हो चुके हैं जो बड़े हमले को अंजाम दे सकते हैं। पंजाब पुलिस ने अलर्ट जारी करते हुए कहा है कि पंजाब में एक कार में 3 संदिग्ध पाकिस्तानी घूम रहे हैं। और एनआईए अधिकारी तंजिल अहमद मर्डर केस में पुलिस ने बिजनौर के सैसपुर में संदिग्धों के घरों पर दबिश डाली और कई लड़कों से पूछताछ के लिए उनको हिरासत में लिया गया। इसके पहले आज इस मामले में उत्तर प्रदेश की पुलिस को चौंकाने वाला बयान आया। यूपी पुलिस ने कहा कि तंजिल अहमद की हत्या के पीछे कोई निजी वजह भी हो सकती है।